सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। 20 अगस्त 2023 को जो आयोजित हुई परीक्षा आपकी CTET, CTET के हम आपको फुल लेंथ पेपर दे रहे हैं। देख लीजिए, अपने क्वेश्चन मैच कर लीजिए आपने कैसे किए हैं। फर्स्ट शिफ्ट का है ये, ठीक है। चलिए बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के देखेंगे कैसे प्रश्न आए थे। पहला क्वेश्चन देखिए, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार किस प्रकार के बच्चों के संकल्पनात्मक योग्यताओं के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? कौन सा इसमें होगा ऑप्शन? इसमें अगर आप होगा आपका तीन नंबर सहकर्मी सहयोग, तीन नंबर ऑप्शन अगर है आपने लिखा है तो आपका सही है, ठीक। विद्यार्थियों प्रयास किया गया है आपको सही प्रश्नों के उत्तर देने का, ठीक है। फिर भी आयोग किसको मानता है ये अंतिम उस पर निर्भर होगा, ठीक है। हम आपको सही प्रश्नों का उत्तर बता रहे हैं, कुछ प्रश्नों को छोड़कर। चार वर्ष की अपर्णा कहती है कि वह एक बटन जिंदा है क्योंकि उसकी यह एक शर्ट का एक तरफ बांधने में मदद करता है। जीन पियाजे के अनुसार उसकी किस सोच को बताता है? ये उसकी है जीववादी चिंतन। तीन नंबर ये है ऑप्शन राइट आपका। नेक्स्ट है, लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार आंतरिक वाक, आंतरिक वाक क्या करता है? देखिए इसमें आपका सही उत्तर होगा दो नंबर, बच्चों के लिए एक काल्पनिक दोस्त के साथ संप्रेक्षण करने का एक तरीका है। नंबर टू है, हंड्रेड परसेंट राइट आंसर है। डेविड गार्डनर के अनुसार एक दर्शन शास्त्री के पास किस प्रकार की बुद्धि होती है और मूर्तिकार के पास किस प्रकार की बुद्धि होती है? तो देखिए क्या होगा इसमें, तो गार्डनर ने बताया था आपका ऑप्शन आंसर सी, तीन नंबर दिक स्थान और अंतः व्यक्ति, ये तीन नंबर ऑप्शन आपका सही होगा। तो आपका दर्शन शास्त्री के पास बुद्धि होगी दिक स्थान और मूर्तिकार के पास अंतः व्यक्ति, ये बताया गया है। नेक्स्ट आप देखिए, चलिए नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा विफलता के लिए आंतरिक आरोहण का एक प्रकार है? विफल हो गया है कोई विद्यार्थी तो एक आंतरिक आरोहण का कौन सा उदाहरण है? यह होगा तीन नंबर, मैं परीक्षा में फेल हो गया क्योंकि मैंने पर्याप्त पढ़ाई नहीं की, तीन नंबर होगा ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सा एक ऐसे प्रश्न का उदाहरण है जिसमें विद्यार्थियों को अपनी सोच पर विचार करने की आवश्यकता होती है? सोच पर विचार करने की आवश्यकता होती है, ऐसे प्रश्न का कौन सा उदाहरण है? इसमें जो आपका राइट आंसर होगा ये नंबर वन होगा, कक्षा की शुरुआत में क्रियाओं के उपयोग के बारे में आपकी समझ कैसे बदली, एक नंबर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर को पढ़िए और सही विकल्पों का चयन करना है। अभी कथन क्या कह रहा है? बहुत कम उम्र में दुनिया भर में अधिकांश संस्कृतियों में लड़कियां गुड़ियों के खिलौनों से को चुनती हैं, जबकि लड़के कारों के साथ खेलना पसंद करते हैं। अब इसका क्या कारण है? इसका कारण है बच्चे किसी विशेष संस्कृति के अपेक्षाओं के आधार पर एक लड़की और लड़के के लिए क्या उपयुक्त माना जाता है इसके बारे में जानकारी व्यवस्थित करते हैं और उसके अनुसार व्यवहार करते हैं, ठीक। और इसमें देखिए क्या होगा, राइट आंसर क्या होगा?
देखिए आपका कथन, अभिकथन और कारण दोनों सही है, क्योंकि लड़कियाँ गुड्डों से खेलना शुरू कर देती हैं, लड़के कारों से। ये ऐसा किस लिए होता है? ऐसा विशेष संस्कृति और माहौल, वातावरण, परिवेश के कारण होता है। तो इसमें ए और आर दोनों सही हैं और ए और आर की सही व्याख्या करता है। इसमें ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका तीन नंबर, ये ठीक। अभिकथन भी सही है, कारण भी सही है और सही व्याख्या की गई है। नेक्स्ट है लेव वाइगोत्स्की के अनुसार क्या है? लेव वाइगोत्स्की के अनुसार क्या बात सच है? ये आपका चौथा। भाषा विकास और संज्ञात्मक विकास एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से विकसित होते हैं। चार नंबर आपका हंड्रेड परसेंट राइट आंसर है। अगला है लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक तर्क के किस स्तर पर बच्चे आमतौर पर मानते हैं कि लोगों को समाज की अपेक्षाओं पर खरा उतरना चाहिए और अच्छे तरीकों से व्यवहार करना चाहिए? उस अवस्था का नाम बताना है। इसमें आपका उत्तर हो जाएगा उत्तर संक्रियात्मक स्तर, दो नंबर ऑप्शन, ये सही होगा आपका। चलिए और प्रश्न देखेंगे हम शिक्षा शास्त्र एवं बाल विकास के। बच्चों में समस्या समाधान के कौशल को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावी तरीका है? क्या तरीका है समस्या कौशल को बढ़ाने के लिए? आपका राइट आंसर देखिए एक नंबर हंड्रेड परसेंट राइट है। उन्हें बुद्धिमंथन करने और सहज अनुमान लगाने के बच्चों को अवसर दिए जाने चाहिए। अनुभवात् अनुभवात्मक अधिगम किस पर बल देता है? तो अनुभवात्मक बल, अधिगम बल देता है किस चीज़ पर? इसमें उत्तर होगा आपका चार नंबर, आलोचनात्मक प्रतिबिंब के महत्व पर, ये डी चार नंबर ऑप्शन। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए, सही विकल्प चुनना है, अभिकथन है और कारण दिए हुए हैं। क्या है? शिक्षकों को सार्थक वातावरण बनाना चाहिए जिससे सभी बच्चों की सक्रिय सक्रिय भागीदारी और संलग्नता हो। और क्या है कारण, क्या है इसका? सभी बच्चे आंतरिक रूप से सीखने के लिए प्रेरित होते हैं और सीखने में सक्षम होते हैं। शिक्षकों को वातावरण बनाना चाहिए, अभिकथन भी सही है और बच्चे सीखने में सक्षम होते हैं, आर भी सही है। तो इसमें होगा आपका तीन नंबर, ए और आर दोनों सही है और सही व्याख्या भी की गई है। है निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया अधिगम के दौरान योगदान नहीं देती है? तो गैर प्रासंगिकीकरण, ये आपका राइट आंसर है, एक नंबर बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए विद्यार्थियों अगला देखेंगे। और विद्यार्थियों हमारे आंसर आपको बिल्कुल सही मिलेंगे, कुछ प्रश्नों में कंफ्यूजन रहता है विद्यार्थियों, वो उसको हम ठीक है तो हम स्टार लगा देंगे। जो आयोग कौन सा मानता है, हमने कौन से लगाए हैं, ठीक, कुछ प्रश्न ही ऐसे। अधिगम के लिए आकलन का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो देखिए हमारा आंसर चार होगा, विद्यार्थियों को प्रतिपुष्टि प्रदान करना जिससे उनका उपयोग उनके अधिगम में सुधार के लिए किया जा सकता है। चार नंबर सही है।
किस आयु के बच्चे शब्दों के खेल में शामिल हो सकते हैं और ऐसे चुटकुले और पहेलियों को पसंद कर सकते हैं जिसमें शब्दों का खेल शामिल हो? तो ऐसे सात वर्ष के बच्चे। एक नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। कैरल गिलिगन ने कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत की आलोचना की है। किस आधार पर की है? किस आधार पर की है? तो ये है आपका सी, नारीवाद, नारीवाद दृष्टिकोण से। नंबर तीन ऑप्शन आपका ये है। नेक्स्ट देखिए, शैशवावस्था में समाजीकरण की कौन सी संस्थाएं भूमिका अदा करती हैं और बाल्यावस्था में कौन सी भूमिकाएं कौन सी संस्थाएं महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती हैं? तो देखिए आपका आंसर क्या लिखा लगाया आपने, आपने जो भी लगाया वो आंसर ये है तीन नंबर सी, शैशवावस्था में सामाजिक प्राथमिक जो संस्थाएं हैं वो महत्वपूर्ण रोल, रोल अदा करती हैं और बाल्यावस्था में माध्यमिक समाजीकरण की माध्यमिक संस्थाएं जो होती हैं। तीन नंबर ऑप्शन ऑप्शन सही, सही है आपका। नेक्स्ट देखिए डिस्ग्राफिया। डिस्ग्राफिया क्या है? एक तांत्रिक विकार है जिसकी विशेषता अक्षरों को आकार को बनाने में कठिनाई होती है। बच्चों को अक्षर बनाने में परेशानी होती है, उसको कहते हैं डिस्ग्राफिया। लिखने संबंधी, लेखन संबंधी जो दिक्कत होती है, हम डिस्ग्राफिया हमने आपको अपने जो पढ़ाई की क्लास उसमें खूब इसका डिटेल से बताया था। तो चार नंबर डिस्ग्राफिया, लिखने में कठिनाई महसूस करना एक तांत्रिकी विकार है। अगला है प्रतिभावान बच्चों, प्रतिभावान बच्चों को शिक्षित करने का उपागम जो उन्हें असमान रूप से तीव्र गति से पाठ्यक्रम के माध्यम से आगे बढ़ाता है, उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं विभेदित निर्देशन। नंबर दो ऑप्शन दो, विभेदित निर्देशन। निम्नलिखित में से स्वलीनता वाले विद्यार्थियों को विशिष्ट विशेषता कौन सी है? जो स्वलीनता वाले विद्यार्थियों की विशिष्ट विशेषता पूछी गई है, तो ये विशेषता होती है बार बार दोहराव और आवर्ती व्यवहार। ठीक है। नेक्स्ट, शिक्षक जो समावेशी कक्षाओं की दिशा में काम कर रहे हैं, समावेशी कक्षा में उनके वो क्या करना चाहिए? समावेशी मतलब सभी बच्चों को समान देखना हर हिसाब से। उनको क्या करना चाहिए? पाठ्यक्रम में अनुकूलन करें, ठीक है, विविध दृष्टिकोणों को शामिल करें, अपने स्वयं के अंतर्निहित पूर्वाग्रहों की जांच करें और विविधता को एक बाधा के रूप में देखें। ये नहीं है, विविधता को एक बाधा के रूप में नहीं देखना। समावेशी कक्षा में वे विविधता होती है लेकिन सबको एक साथ लेके चलना है। तो आपका क्या हो जाएगा? एक दो तीन नंबर ऑप्शन आपका सही है, वन टू थ्री सही है और चौथा नंबर गलत है।
नेक्स्ट देखिए, जो क्लास में विभिन्न तरह के विद्यार्थी होते हैं तो विद्यार्थियों की सीखने और की शैली में विविधता, सीखने की शैली उनकी में सबकी अलग-अलग है, तो उसको क्या करना चाहिए, महत्व दिया जाना चाहिए और मानव विविधता के प्रतिबिंब के रूप में इसको देखा जाना चाहिए। दो नंबर ऑप्शन सही है, बाधा अवरोध नहीं के रूप में नहीं देखना चाहिए, इसको महत्व दिया जाना चाहिए। ठीक है, निगेटिव बात कोई नहीं कहेंगे। दो नंबर ऑप्शन आपका सही है। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन करना था। शिक्षार्थियों के बीच समालोचनात्मक चिंतन को सुगम बनाने के लिए शिक्षक को उन्हें विविध परिस्थितियों और विविध दृष्टिकोणों से अवगत कराया जाना चाहिए। ठीक है, और क्या है, जब विद्यार्थी विविध मतभेदों के बीच बातचीत में संलग्न होते हैं तो वे समालोचनात्मक और रचनात्मक दोनों रूप से सोचने की अपनी क्षमताओं से सीखते और समृद्ध होते हैं। ठीक है, इसमें क्या होगा आपका, देखिए ये दोनों बातें सही हैं और एक दूसरे का सही स्पष्टीकरण है। इस प्रकार से उत्तर आपका क्या हो जाएगा, उत्तर आपका हो जाएगा तीन नंबर। ठीक, निम्नलिखित में किस अधिगम का प्राथमिक लक्ष्य कौन सा होना चाहिए? सीखने का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए? तथ्यों को रटना नहीं है, याद करने के पूर्व उत्कृष्ट बनाना, समकक्षी समालोचनात्मक चिंतन का विकास, एक नंबर सही है। नेक्स्ट है, बच्चे सबसे प्रभावी ढंग से तब सीखते हैं जब वह अवधारणा क्या होती है, तर्क संगत से अनुभवजन्य की ओर बढ़ती है। ठीक, एक नंबर ऑप्शन होगा। वैसे अमूर्त, मूर्त से अमूर्त की ओर बढ़ती है, अगर ये होता तो बेस्ट ऑप्शन हो जाता, लेकिन अमूर्त से मूर्त लिखा है ना, तो इसमें एक नंबर आपका ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए कुछ गणित के प्रश्न देखेंगे आपके। CTET गणित पे कैसे प्रश्न आए थे। निम्नलिखित समूहों में से किसमें सभी त्रिआयामी आकृतियां हैं? त्रिआयामी आकृतियां किसमें हैं? तो ये आपका ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर का सही है, घन, घनाभ, अर्धवृत्त और शंकु, ये सही है आपका। पहले वाले में विद्यार्थियों हम दो नंबर वाला नहीं, हम एक नंबर वाले क्वेश्चन पे जाएंगे। ठीक है, विकल्प जो एक नंबर वाला है, घन, घनाभ, गोला और बेलन, दो नंबर वाला सॉरी उस पर हम नहीं जाना चाहेंगे, एक नंबर वाला ऑप्शन आपका सही है। ठीक, निम्नलिखित में से कौन कथन सही नहीं है? कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए आपका आंसर होगा दो नंबर। यदि एक पतंग के सम्मुख कोण बराबर हो तो वह आयत बन जाती है, दो नंबर वाला आपका सही नहीं है। अगला क्या है, निम्नलिखित तालिका को पढ़ना है, रक्त समूह दिया, विद्यार्थियों की संख्या है, तो सबसे अधिक और सबसे कम पाए जाने वाले रक्त समूह का अनुपात बताना था, इसमें आपका होगा चार नंबर ऑप्शन। क्या है, चार अनुपात एक है, चार अनुपात एक।
नेक्स्ट, दिए गए पैटर्न में तो में से आपको बताना था लुप्त संख्या क्या है। लुप्त संख्या आपकी हो जाएगी, अगर आपने देखिए अट्ठाईस लगाया, तीन नंबर का अट्ठाईस, अट्ठाईस जो आंसर है अट्ठाईस हो जाएगी। नेक्स्ट देखेंगे, अम्मनी छत्तीस सर्वसम वर्गों को अलग अलग प्रकार से आयतों में व्यवस्थित कर रही है, वह इन वर्गों द्वारा अलग कितने प्रकार से आयत बना सकती है, कितने प्रकार से बन जाएंगे ये? तो ये बनेंगे आपके चार नंबर ऑप्शन है आपका, पाँच बनेंगे, पांच आयत बना सकती है आपकी, ठीक, पांच आयत। नहीं देखिए, सौ में से एक पूर्ण संख्या जोड़ी जाती है और फिर वही संख्या सौ में से घटा दी जाती है। इस प्रकार प्राप्त हुई दोनों संख्याओं का योगफल दो नंबर ऑप्शन दो सौ। अगला है प्लस का पाँच है, फिर माइनस का पाँच है, फिर प्लस का पाँच, फिर माइनस पाँच के विष-, विषम संख्या पदों का योगफल कितना होगा, कितना होगा ये? एक नंबर पे जो आपका पाँच नंबर है ये होगा पाँच। ऑप्शन आपका एक नंबर है, उत्तर पाँच है। कौन सी संख्या व्यवस्थाओं को अवरोही क्रम में निरूपित करती है? अवरोही क्रम में कौन सा है? ये जो बी नंबर का ऑप्शन आपका है, दो नंबर वाला। कौन सी संख्या छत्तीस तीस का गुणनखंड नहीं है? कौन गुणनखंड नहीं है? तो ये है एक नंबर आपका नौ। एक सौ लाख को निम्नलिखित किसके रूप में जाना जाता है? एक सौ लाख, एक सौ लाख मतलब एक करोड़। चार नंबर आपका ऑप्शन सही है आपका। नेक्स्ट देखिए, प्रियदर्शनी ने 4.8 किलोग्राम बादाम, दो सौ, दो, दो हज़ार पाँच सौ, हैं, ग्राम किशमिश और तीन पॉइंट पाँच ग्राम काजू को मिला दिया तो मिश्रण के बराबर तीन दर्जन पैकेट बना लिए। प्रत्येक पैकेट का भार कितना है? देखिए भार कितना होगा, भार अगर आपने लिखा है तीन सौ ग्राम तो आपका सही है। चार नंबर का जो ऑप्शन है तीन सौ ग्राम। एक वर्ग की भुजा पाँच सी एम है, यदि इस वर्ग की भुजा दुगनी कर दी जाए तो नया क्षेत्रफल कितना गुना हो जाएगा? कितना गुना हो जाएगा? ये बढ़ जाएगा चार गुना। Hundred percent right right answer है, एक नंबर ऑप्शन चार गुना। बढ़ते हुए क्रम में भिन्नों के समूह को चयन करना है, बढ़ते हुए तो चयन करेंगे तो आपका आंसर हो जाएगा नंबर दो पे ही है। संगीता एक साबुन खरीदना चाहती है जिसका मूल्य दस रुपये, उसके पास एक पाँच रुपये का सिक्का है, दो रुपये का एक सिक्का और पाँच रुपये के सिक्के हैं। उसे साबुन खरीदने के लिए कितनी धनराशि की ज़रूरत है? कितनी धनराशि की ज़रूरत है उसको? उसको ज़रूरत है, देखिए पॉइंट जीरो पचास, यानी ऑप्शन नंबर तीन आपका।
इसमें आपका तीन नंबर का ऑप्शन सही होगा, पॉइंट जीरो पचास। अगला देखिए, रुबियाना ने कार से सोलह बज के पचास मिनट बजे अपनी यात्रा शुरू की, उसी समय इक्कीस बज के पंद्रह बजे समाप्त की। एक यात्रा पूरा करने में लगा समय, कितना समय लगा? कितना समय लगा? इसमें जो आपका राइट आंसर होगा चार नंबर का, चार घंटा पच्चीस मिनट, एकदम राइट, हंड्रेड परसेंट। नेक्स्ट, चलिए मैथ के पेडागोजी के क्वेश्चन देखेंगे। बच्चों में गणितीय अभिरुचि को विकसित करने के लिए एक अध्यापिका निम्नलिखित में किस गतिविधियां अपनी कक्षा में करवाती है, तो वह चुनिए इसका, उसके उद्देश्य को पूरा करने में कौन सी गतिविधि उसकी प्रभावी नहीं होगी। तो इसमें ये दो नंबर वाला, वह हमेशा उस विद्यार्थी की प्रशंसा करती है जो कक्षा में सत्रांत परीक्षा में सबसे अधिक अंक प्राप्त करता है। ये उसकी गतिविधि गणितीय अभिरुचि को बढ़ाने के वह देने के लिए नंबर दो ऑप्शन, ये उसके उद्देश्य को पूरा नहीं करेगी। ठीक है, किसी एक बच्चे की बराबर लगातार हर समय तारीफ नहीं करना है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा गणित की प्रकृति के बारे में सबसे उपयुक्त बात है? गणित की कौन सी बात सही है गणित के विषय में? बच्चों को भी सृजनात्मक बनाने में सहायता करती है गणित, बच्चों की कल्पना को पोषित करने में सहायता करती है, निगरात्मक विषय तर्क पर आधारित होती है। ठीक है, और यह हमेशा अभिसारी होती है, गलत है। ए बी सी सही है, ये आपका ऑप्शन सही है आपका। अगला देखेंगे, अगला है, किसने गणितीय खगोल विज्ञान के क्षेत्र में काम किया? किसने काम किया खगोली गणितीय खगोल विज्ञान क्षेत्र में? तो ये किया था आर्यभट्ट ने, दो नंबर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी परिस्थितियां यह दर्शाती हैं कि बच्चे ज्ञान का निर्माण स्वयं कर रहे हैं? चार नंबर की परिस्थिति आप देखेंगे तो ये इससे पता चलेगा कि बच्चे स्वयं ज्ञान ज्ञान का निर्माण कर रहे हैं। क्या है वो? बच्चे का हस्तकला सामग्री जैसे संख्याओं के ग्रिड, आयताकार सारणियों में व्यवस्थित गीटियाँ दी गई हैं, उनका प्रयोग कर गुणन के पैटर्न बच्चे खोज रहे हैं। चार नंबर ऑप्शन आपका। नेक्स्ट, एक सब्जी बेचने वाला पालक रुपये छः साठ प्रति किलोग्राम बेच रहा था, सोनू ने तीन सौ पचास प्रति ग्राम लिया। ठीक है, तो इसका आंसर क्या लगाया आपने? देखिए उसको पढ़ लीजिएगा। तो इसमें आपका केवल कौन सा सही होगा? इसमें होगा केवल सी, ये सी ऑप्शन आपका सही है। ठीक, बहुत डिटेल में नहीं बता रहे हैं हम, आपको राइट आंसर दे रहे हैं। ठीक, देखिए ऐसे कौशल गणितीय प्रश्नों को हल करने के लिए वैकल्पिक तरीकों को विकसित करने में सहायक होते हैं। आपका सी जो ऑप्शन है वो सही है।
अगला प्रश्न देखिए मैथ पेडागॉजी का, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा बताना है सही नहीं है? कौन सा सही नहीं है? तो देखिए इसमें आपका ये है, विद्यार्थियों की त्रुटियाँ सोचने, इसमें आपका एक नंबर ऑप्शन होगा। विद्यार्थियों की त्रुटियों को अनदेखा कर देना चाहिए क्योंकि त्रुटियों की ओर इशारा उनको प्रेरणाहीन करेगा, ये नहीं। गणित के विषय में ये एक नंबर सही नहीं है। बाकी विद्यार्थियों को त्रुटियाँ सोचने की प्रक्रिया के बारे में जानकारी देती हैं, सही है। त्रुटियों अधिगम का हिस्सा होती हैं, ये सही है। गणित में त्रुटियाँ शिक्षकों को पाठ की योजना बनाने में दो, तीन, चार ये तीनों सही हैं। और बल जबकि आपका एक नंबर ये अनदेखा नहीं करना चाहिए, अनदेखा करेंगे तो आगे कैसे सीखेंगे। अगला है आकलन के संबंध में निम्नलिखित तो कौन सा सही नहीं है? कौन सा सही नहीं है आकलन के संबंध में? वो है आपका नंबर दो, मानक संदर्भित आकलन नैदानिक परीक्षण और उपचारात्मक शिक्षण में उपयोगी है, दो नंबर ऑप्शन आपका, ठीक है। अगला, अधिक से अधिक लंबा छोटा दूर समीप बड़ा आ, बड़ा छोटा आदि, ये अवधारणाएँ, ये अवधारणाएँ कैसे हैं? ये महत्वपूर्ण पूर्ण संख्या प्री नंबर अवधारणाएँ हैं। एक नंबर ऑप्शन आपका होगा सही, ये एक नंबर ऑप्शन सही है। अगला है गणितीय अधिगम सामग्री क्या है? गणितीय अधिगम सामग्री स्वतः अधिगम में विद्यार्थियों की मदद करती हैं, ये बी सही है। कक्षा में अधिगम वातावरण का निर्माण करने में मदद करती है, डी सही है। यानी कि बी और डी ऑप्शन आपका सही है। इसमें बी लिखे भी देते हैं, चिन्ह भी लगा दिए हैं, प्लस डी, ठीक। नेक्स्ट देखिए पेडागॉजी मैथ, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक विद्यालय के शिक्षकों को दो बटा तीन और चार बटा छः छः के बीच तुलनात्मक तुल्यता की कल्पना करने में मदद करने के लिए सबसे उपयुक्त कौन सा तरीका है? वो है भिन्न डिस्क का प्रयोग, चार number, hundred percent right answer. एक शिक्षिका गणित कक्षा में रोल प्ले भूमिका निर्वाह विधि का उपयोग करती है, तो उसका उद्देश्य क्या है? उसका उद्देश्य क्या है? देखिए उसका उद्देश्य है विचारों का बहिर्वेशन, विचार जो अंदर हैं वो बाहर आए विद्यार्थी के। संख्या बोध विकसित करने में उपकरण सब्सिडाइजिंग एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण है जो विद्यार्थियों में उपकरणा के कौशल को प्रदर्शित करता है? कौन सा हो जाएगा इसमें? इसमें देखिए आपका राइट आंसर होगा एक नंबर वाला, ये जो है अंडरलाइन कर रहे हैं। विद्यार्थी संख्या पाँच की पहचान चार के परवर्ती के रूप में करता है, तो एक नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए अगला है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार, कक्षाओं के ऊपर दिए किए गए शोध बताते हैं कि लड़कियों को गणित में विशेषज्ञता के योग्य न मानकर उनका काफ़ी व्यवस्थित अवमूल्यन होता है, जबकि ये गणित में अच्छा प्रदर्शन करती हैं लड़कियां। ये किस चीज़ की ओर इशारा करता है? ये समाज में चली आ रही लिंग भेद, लिंग रूढ़िवादिता की ओर इशारा करता है। लिंग रूढ़िवादिता से दो प्रश्न आए हैं, ctet में जरूर आते हैं। चार नंबर हमने अपने आपको बताया भी है ये चीज़ अपनी क्लास में। कक्षाई शोध यह दर्शाते हैं कि अधिकांश विद्यार्थी गणित में उसी कक्षा में जो अन्य विषय में पढ़ते हैं उनसे अधिक कठिन समझते हैं। गणित की प्रकृति का निम्नलिखित में से कौन सा एक पहलू इस भय को बढ़ को बढ़ाता है? इसमें होगा गणित में प्राथमिक अवधारणाओं की अमूर्त प्रकृति। ठीक है, प्राथमिक अवधारणाओं की अमूर्त प्रकृति आंसर होगा इसमें। अगला है राष्ट्रीय नीति 2020 के बाद देश भर में विभिन्न विषयों में ओलंपियाड और प्रतियोगिताएं क्या होंगी? मजबूत होंगी। नंबर तीन ऑप्शन है, देश भर में विभिन्न विषयों में ओलंपियाड और प्रतियोगी परीक्षाएं मजबूत होंगी। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही है। हमने आपको सीडीपी के क्वेश्चन बताए, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, और जो परीक्षा में आई थी गणित, ठीक, मैथ और मैथ की पेडागॉजी। चलिए आगे देखेंगे। चलिए देखेंगे पर्यावरण अध्ययन के किस प्रकार के प्रश्न आए थे 20 अगस्त 2023 में ctet के। राम प्रत्येक शाम को अपने दोस्तों के साथ क्रिकेट खेलता है। वह क्रिकेट खेलने के लिए कौन सी ऊर्जा का उपयोग कर रहा है? क्रिकेट खेलने में प्रयोग हो रही है उसकी मांसपेशियों की ऊर्जा, ऑप्शन नंबर डी यानी कि चार। निम्नलिखित में से कौन से असम में खाए जाने वाले चावलों की एक सामान्य किस्म है जो पकने के बाद चिपचिपे स्टिकी हो जाते हैं? उस किस्म का नाम है बोरा चावल। जब हम ईंधन जलाते हैं तो हमें प्राप्त होती है, क्या प्राप्त होती है? ऊष्मा एवं प्रकाश ऊर्जा, ऊष्मा एवं प्रकाश ऊर्जा। सांपों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और गलत कथन को चिन्हित करना है। गलत कथन कौन सा है? देखिए नंबर एक वाला ही गलत गलत कथन है। अपने शिकार को चबाकर खाते हैं, नहीं। ऑप्शन नंबर दो, तीन, चार सही है और गलत पूछा गया है, सांप जो है अपने शिकार को चबाकर नहीं खाते हैं, तो गलत पूछा गया है, एक नंबर ऑप्शन।
गुजरात के सापेक्ष उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश की क्रमशः स्थिति क्या है? दिशा संबंधी प्रश्न। यह है उत्तर पूर्व दक्षिण पूर्व, जो है आपका ऑप्शन नंबर डी, डी उत्तर पूर्व और दक्षिण पूर्व, चार नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट आपको स्तंभ ए और स्तंभ बी में मिलान करना है। जीरा, केसर, मिर्च और लौंग। तो इसमें देखिए जो राइट आंसर है वो है आपका एक नंबर, जो सही है ऑप्शन है आपका वो है चार नंबर, ठीक है। ये एक नहीं, ये चार नंबर है आपका। ए का तीसरा, ए का चौथा है, ठीक है, बी का तीसरा और सी का क्या है पहला और डी का दूसरा। चार नंबर ऑप्शन आपका सही है, बिल्कुल सही है। बंगाल की खाड़ी के तटवर्ती राज्य केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? वो है उड़ीसा। जंगलों के बारे में भी कथनों पर विचार करना है, कौन सा सही है जंगलों के विषय में? तो देखिए ए और बी आपका सही है, चार नंबर जो ऑप्शन है, ए नंबर सही है आपका और बी सही है, ठीक। सी और डी गलत है। चार नंबर ऑप्शन में ए और बी जो आया है वो सही है। नेक्स्ट चौबीस जी एम एल घनत्व और छः एम एल आयतन वाली वस्तु का द्रव्यमान क्या होगा? वो होगा एक सौ चौवालीस जी, एक नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है कांसा एक मिश्र धातु है जिसे किसे पिघलाकर बनाया जाता है? तो कांसा बनती है टिन और कॉपर से। टिन और कॉपर और नंबर दो ऑप्शन में है ये। हाथियों के बारे में सही कथन चुनना है आपको, कौन सा सही है? ये आपका है एक नंबर। हाथी के बारे में सी और डी जो है ये कथन आपके सही है। सी क्या है? हाथी बहुत अधिक आराम नहीं करते, वे दिन में दो से चार घंटे सोते हैं, कीचड़ और पानी में खेलना पसंद है, ठीक है। बाकी आपका ए और बी गलत है। नेक्स्ट है बिहार राज्य के लोगों के लिए निम्नलिखित में से मधुमक्खी पालन कार्यक्रम प्रारंभ करने के लिए वर्ष की सर्वश्रेष्ठ अवधि बता कब है? तो ये सर्वश्रेष्ठ अवधि है अक्टूबर से दिसंबर, जो ऑप्शन नंबर दो में आया है, दो नंबर ये।
अगला है, मनाली में ढालू छतों वाले मजबूत बांसों के खंभों पर बने ऊंचे उठे हुए लकड़ी के घर बनाए जाते हैं। अगला है, मनाली में बारिश बहुत होती है और बर्फ़ भी पड़ती है। सही विकल्प आपको चुनना है, बताना है कौन सा सही है। इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक आपका, ए सही है परंतु बी गलत है। पौधों के निम्नलिखित मुख्य कार्यों पर विचार करना है। इसमें राइट आंसर बताना है। केवल बी और सी आपका सही है। क्या है बी? पौधे को शक्ति और सहारा देना पौधे के मुख्य कार्यों में, और पौधे के अन्य भाग को जड़ों से सरल और खनिज का स्थानांतरण करना। ऑप्शन नंबर जो बी और सी आया है ये सही है आपका, ऑप्शन नंबर सेकेंड में। नेक्स्ट है, ईवीएस के लिए रचनात्मक आकलन क्या है? रचनात्मक आकलन है आपका ए और सी, ऑप्शन नंबर चार में जो है, सीखने के लिए आकलन और सीखने के बारे में आकलन, ए ए अधिगम के रूप में आकलन, ए और सी है, ठीक है। ए प्लस सी चार नंबर जो विकल्प में है ये सही है। आप ईवीएस के विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित के लिए व्यवहारिक गतिविधियों को प्रोत्साहित करना चाहते हैं, कौन सी क्रिया सबसे उपयुक्त है? कौन सी क्रिया उपयुक्त है? उपलब्ध सामग्री से ईवीएस किट विकसित करना, चार नंबर। नेक्स्ट देखिए, अभिकथन और कारण। ईवीएस में क्षेत्र भ्रमण प्रभावी शिक्षा शास्त्रीय रणनीति है, सही है। ईवीएस में अगर आप क्षेत्र का भ्रमण करते हैं तो उचित तरह से अपनी पढ़ाने की नीति को बना सकते हैं और शिक्षा अधिगम को आसान बना सकते हैं। क्षेत्र भ्रमण वस्तुओं, घटनाओं और स्थानों को याददाश्त को बढ़ावा देता है, ये भी बात सही है। ए और आर दोनों सही हैं और सही व्याख्या भी है। तीन नंबर ऑप्शन सही है आपका, ठीक है। क्षेत्र भ्रमण और अपने आसपास की चीज़ों का आकलन करना, देखना, स्वयं जाकर देखना, उसको महसूस करना, अनुभव लेना, ये सही है आपका। तीन नंबर हंड्रेड परसेंट सही आंसर। यदि थीम यात्रा रेलवे स्टेशन ईवीएस में एक सामुदायिक संसाधन के उपयोग को दर्शाता है तो निम्नलिखित में से कौन पूरा करेगा? थीम भोजन और क्या होगा? ये दो आएगा कृषि फार्म, दो नंबर ऑप्शन आपका। नेक्स्ट है आपका ईवीएम ईवीएस शिक्षण के दौरान एक शिक्षक का बयान प्रश्न जो विद्यार्थियों को स्वयं या अपने साथियों की प्रतिक्रियाओं से उत्तर को विकसित करने के लिए प्रोत्साहित करता है, दो नंबर आपका होगा खोजपूर्ण प्रश्न। नेक्स्ट है, एक शिक्षिका ईवीएस शिक्षण के लिए अपने विद्यार्थियों के साथ तुल्यकालिक संप्रेक्षण का चयन करना चाहती है, तो निम्नलिखित में से उसे किसे चुनना होगा?
इसमें आपका उत्तर होगा एक number, video conferencing, online chat सत्र और फ़ोन कॉल। नेक्स्ट देखिए, आपको कक्षा तीन से पाँच तक के अपने विद्यार्थियों के लिए ईवीएस पाठ्यक्रमों का चयन करना है। तो इस उद्देश्य के लिए निम्नलिखित में से कौन सा मापदंड सबसे उपयुक्त है? ये देखिए, इसमें ऑप्शन कौन सा होगा? एक नंबर का होगा। हंड्रेड परसेंट राइट है। पाठ्य पुस्तक बाल उन्मुख होना चाहिए और लिंग, जाति, वर्ग और धर्म के आधार पर किसी भी रूढ़िवादिता या अपमानजनक व्यवहार से रहित होना चाहिए। एक नंबर। तो निम्नलिखित कथनों को पढ़िए, सही विकल्प चुनना है। अभिकथन और कारण। प्राथमिक स्तर पर ईवीएस में विषयों के बजाय थीम है। अगला कारण क्या है? विषयों की तुलना में थीम आधारित ईवीएस सीखना शिक्षक और विद्यार्थियों के लिए आसान है। इसमें राइट आंसर होगा आपका तीन नंबर। दोनों ए ए और दोनों सही हैं और सही व्याख्या भी करते हैं, तो तीन नंबर ऑप्शन आपका सही होगा। नेक्स्ट है आपका कक्षा तीन के विद्यार्थियों के लिए ईवीएस में निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का परिणाम अधिगम प्रतिफल नहीं है? कक्षा तीन के विद्यार्थी के लिए देखिए, ये तीन नंबर वाला ऑप्शन नहीं है, नहीं है, पूछा नहीं पूछा गया है, ठीक। बाकी दिशाओं की पहचान करना है, अच्छे बुरे, गुड टच और बैड टच, अच्छा टच बताना है, कुछ स्थानीय इंडोर आउटडोर खेलों के नियमों का अवलोकन करना, ये है। तीन नंबर इसमें नहीं आएगा। नेक्स्ट है आपका ईवीएस क्वेश्चन है, कौन सा विकल्प कक्षा एक से पाँच तक के ईवीएस पढ़ाने का एक मुख्य उद्देश्य है? तो ईवीएस पढ़ाने का एक मुख्य उद्देश्य है शिक्षार्थियों को कक्षा के अधिगम को स्कूल के बाहर के जीवन से जोड़ना है, ठीक है, जो सीखा हुआ है उसको बाहर के जीवन से रिलेट करना, ये है एक नंबर ऑप्शन आपका। नेक्स्ट है, अनीता परिवार थीम को पढ़ाने के लिए एक इकाई परिवार तैयार करती है। निम्नलिखित में से कौन सी उसकी इकाई योजना का शीर्षक होगा? इकाई योजना का शीर्षक क्या होगा? तो जो उसका शीर्षक होना चाहिए वो एक नंबर है। देख लीजिए, परिवार संबंध, लिंग, भूमिकाएँ, व्यवसाय बदलते समय में सामाजिक सांस्कृतिक इकाई के रूप में। नेक्स्ट है, श्रीमती शीतल ईवीएस की विभिन्न अवधारणाओं को समझाने के लिए प्राथमिक कक्षाओं में कहानियों और कविताओं का उपयोग करना पसंद करती है। उसके द्वारा कहानी और कविताओं के प्रयोग की सबसे उपयुक्त तर्क कौन सा है? आपको ए बी सी डी में से बताना है सबसे उपयुक्त तर्क कौन सा है। देखिए, इसमें जो राइट आंसर है बिल्कुल वो है आपका चार नंबर, बी, सी और डी। देखिए, ए तो है नहीं आपका। ईवीएस के पाठ्यक्रम को पूरा करना, पाठ्यक्रम पूरा करना ये नहीं है आपका। बी है विद्यार्थियों को अपनी कविताओं और कहानियों को लिखने के लिए प्रोत्साहित करना, और सी है विद्यार्थियों को भाषा संस्कृत की विविधता के बारे में जब बताना और पाठों को अधिक संवादात्मक, सुखद और दिलचस्प बनाना। ठीक है, चार नंबर ऑप्शन आपका सही है।
चलिए CTET हिंदी की देख लेंगे, कैसे हिंदी के प्रश्न आए थे। एक आपका पद्यांश दिया हुआ है, आया समय उठो अपने तुम नारी, युग निर्माण निर्माण तुम्हें करना है, आज़ादी की खुदी नींव में तुम्हें प्रगति पत्थर भरना है, अपने को कमजोर न समझो, जननी हो संपूर्ण जगत की गौरव हो। कविता का मुख्य स्वर है स्त्री शक्ति है, चार नंबर। स्पष्ट पता चल रहा है स्त्री शक्ति के बारे में बताया गया। कविता के अनुसार स्वतंत्रता प्राप्ति में स्त्री की भूमिका, स्त्रियों की भूमिका कैसी थी? वो है तीन नंबर संज्ञान योग थी। स्त्री के लिए किस विशेषण का प्रयोग नहीं किया गया है? स्त्री के लिए देखिए अबला नहीं कहा गया है। नेक्स्ट, स्त्री को निर्माणकारी शक्ति का भाव कविता के किस भाग में निहित है? तो स्त्री की निर्माणकारी शक्ति का भाव है जननी हो संपूर्ण जगत की। ठीक, निर्माणकारी शक्ति यह है कि जगत सब, सारे जगत को जन्म जन्म देने वाली है स्त्री। गद्यांश के अनुसार, कविता के अनुसार स्त्री को क्या करना होगा? स्वयं की शक्ति को पहचानना होगा। गद्यांश सरल था ये, ठीक, पद्यांश जो था, कवि, कविता थी, ये सरल है। जननी हो संपूर्ण जगत की पंक्ति में कौन सा अलंकार है? कौन सा अलंकार है? ये देखिए आपका रूपक अलंकार है, चार नंबर। एक देखिए गद्यांश, पद्यांश के बाद एक देखिए गद्यांश। अपने अपने स्वार्थ या संस्कृत के कारण सामान्य व्यवहार में हम कितनी ही बार सबसे धन्यवाद बोलते हैं, तो यह कृतज्ञता सिर्फ उन्हीं तक सीमित क्यों? हमें मानव जन्म देने वाले ईश्वर के लिए और जलवायु, भोजन, ऊर्जा जैसे बहुत सारे उपहार देने वाली प्रकृति के लिए भी क्यों नहीं? हम ईश्वर से संवाद करें कि वह हमारे हृदय में पवित्रता, सद्गुणों के प्रकाश को आलोकित करे। अगला देखिए गद्यांश के अनुसार सबसे धन्यवाद कहने का कारण नहीं है क्या? इसमें आएगा आपका दया, दो नंबर। हर बुराई अज्ञान के अंधकार से फैलती है, इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है कि अज्ञानता के कारण बुराई फैलती है। सुख दुख का कारण है क्या? सुख दुख का कारण हमारे कर्म है। गद्यांश के अनुसार प्रायश्चित के साथ साथ मानव को क्या करना चाहिए? पुरुषार्थ करना चाहिए, चार नंबर। मन की कोठरी को स्वच्छ रखें, इसका मतलब क्या है? मन में से बुरे भावों का निष्कासन, ठीक, मन से बुरे भावों को निकाल दें। स्वार्थ का विलोम है, स्वार्थ का निस्वार्थ। मानवीय शब्द में प्रत्यय है, मानवीय में कौन से है? मानवीय।
ये प्रत्यय है आपका चार, ई ई। कौन सा शब्द युग्म समूह से भिन्न है, कौन सा अलग है? देखिए सब विलोम दिए हैं, ज्ञान अज्ञान, सुख दुख, शुद्ध अशुद्ध, अंधेरा और अंधकार, ये अलग है। नेक्स्ट देखिए, ध्वनात्मक वर्तनी के प्रयोग से सही वर्तनी लिखने सीखने की योग्यता पर मंद पड़ जाती है। तर्क क्या है? जब बच्चे पारस्परिक वर्तनी के स्थान पर अपनी आविष्कृत वर्तनी का उपयोग करते हैं तब यह सही वर्तनी लिखने की उसकी योग्यता मंद नहीं करती है। इसमें क्या है? देखिए इसमें आपका राइट आंसर जो होगा वो है ए गलत है, आर सही है, ये दो नंबर। ठीक, अगला देखिए, नई भाषा सीखते समय बहुत से विद्यार्थी भाषा के द्वितीय उच्चारण संबंधी नियमों के कारण भाषा बोलते समय प्रायः आत्मविश्वास की कमी का सामना करते हैं। तो कैसे समस्या को दूर करेंगे? एक नंबर ऑप्शन होगा, काउंसलर के साथ विशेष वॉक थेरेपी सत्र आयोजित किए जाएं और ड्रिल के माध्यम से उन बच्चों को अभ्यास कराया जाए। एक नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगला है, कक्षा तीन की अध्यापिका अपने शिक्षार्थियों को नई शब्दावली से परिचित करवा रही थी। निम्नलिखित में से कौन सी नई शब्दावली सिखाने का प्रभावशाली तरीका है? नई शब्दावली सिखाने का सबसे प्रभावी तरीका क्या है? इसमें देखिए जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ए, अध्यापिका स्थिति विशेष के अनुसार उस शब्द का अर्थ समझाने की कोशिश करें। एक नंबर होगा। विलोम नहीं बताना है, अर्थ नहीं लिखना है, ठोस परिभाषा भाषा नहीं बताना है। भाषा सीखना क्या है? भाषा सीखना एक अर्जन है, अर्जन से संबंधित है, हम अर्जन करते हैं भाषा। नेक्स्ट देखिए, पठन के तरीकों का पाठक को क्या करना चाहिए, ये मिलान करना है। ठीक, पठन के तरीके हैं, अब पाठक को क्या करना चाहिए, पूरा नहीं पढ़ेंगे, हम आंसर बता रहे हैं। देखिए इसमें है आपका तीन नंबर, ये है आपका आंसर सही। ए का पांचवा है, बी का पहला है, सी का दूसरा है, डी का चौथा है और ई का तीसरा है। ठीक, इस तरह से आपने तीन तीसरा लगाया है तो आप सही हैं। नेक्स्ट हिंदी क्वेश्चन देखिए, उस युक्त का चयन करना है जो उदाहरण से मेल खाती। मैं भाषा प-, पर ध्यान केंद्रित रखती हूँ, मैं इस बात का पूरा ध्यान रखती हूँ कि यह सही हो। यह स्वनियंत्रण का उदाहरण है, स्वनियंत्रण का यह उदाहरण है कि भाषा पर ध्यान भी रखना है और इस बात का ध्यान रखना है कि बिल्कुल सही हो ये।
नेक्स्ट देखेंगे, कक्षा दो के विद्यार्थी एक कविता गा रहे थे, या मेरी नाक है या मेरे कान है। या कविता गाते समय वे शरीर के जिस अंग का नाम लेते हैं उसको स्पर्श भी करते हैं। तो किस विधि का प्रयोग हो रहा है इसमें? इसमें ये हो रहा है समग्र भौतिक प्रतिक्रिया। एक नंबर जो ऑप्शन आया है इसका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट आंसर है। विद्यार्थी पिछली इकाई से शब्द लेकर पांच अंकों प्रश्नों के उत्तर समूह में देने का काम कर रहे हैं। वे अपने सवालों के दूसरे समूह के साथ अदला बदली करते हैं, सवालों के उत्तर देने की कोशिश करते हैं। किस, ये किस चीज़ का उदाहरण है? ये है सहपाठी आकलन का। हंड्रेड परसेंट राइट आंसर है ये। मुझे यह काम बहुत ही पसंद है जब अध्यापिका मुझे यह कार्ड देती है जिस पर कोई शब्द या वाक्य लिखा होता है, मैं उससे संबंधित अभिनय करती हूँ। समूची कक्षा उस शब्द वाक्य के बारे में अनुमान लगाता है। ठीक है, तो शिक्षार्थी की प्राथमिकताओं के साथ शिक्षार्थी की टिप्पणी की पहचान कीजिए। ये है गतिबोधक तरीके से संलग्न रहती हूँ। ये दो नंबर ऑप्शन, दो नंबर ऑप्शन आपका सही है। नेक्स्ट देखेंगे, विद्यालय में प्रवेश करने वाले सभी बच्चे अपनी आयु के अनुसार भाषा के सक्षम प्रयोगकर्ता होते हैं। भाषिक और सांस्कृतिक विविधता के कारण वे अपनी योग्यताओं का प्रदर्शन नहीं कर पाते हैं। क्या होगा इसमें सही? देखिए एक, एक नंबर तो सही है, यानी कि जो सभी बच्चे अपनी भाषा की क्षमता या अपनी आयु की क्षमता, मतलब अपने व्यक्तिगत विभिन्नता के कारण सीखते हैं, ये तो सही है। ठीक है, और आर के विषय में देखिए आर गलत है, जो सांस्कृतिक विविधता का अपनी योग्यता का प्रदर्शन नहीं कर पाते, ये गलत है। ये सही है, इसमें आर गलत है। ठीक है, किसमें, किस ऑप्शन में है? ये सही आर गलत, एक नंबर ऑप्शन में है, ये सही आर गलत। नेक्स्ट देखिए, कक्षा पाँच का मंजीत है, अपने अध्यापक से अलग शैली में बात करता है, अपने मित्रों से कुछ अलग तरह से, एक दो वर्षीय बच्चे से कुछ अलग तरह से। तो उसका सबसे अलग अलग तरह के बात करने का तात्पर्य है यह है कि मंजीत जानता है कि सामाजिक स्थितियों में भाषा का प्रयोग किस तरह से करते हैं। भाषा की इस गुण को किस रूप में जानेंगे हम, किस रूप में? उपयोगितावादी। ठीक है, इसका एक नंबर जो ऑप्शन है उपयोगितावादी। एक माँ ने इस बात की ओर इशारा ध्यान दिया कि उसकी बच्ची कभी कभी ऐसे शब्द बोल देती है जो ना तो उसने कभी किसी वयस्क के सुने और ना अपने भाई बहनों से सुना। इस बात को लेकर भ्रमित है क्योंकि उसका मानना है कि एक बच्चे अपने परिवार और आसपास के परिवेश के लोगों का अनुकरण करके सीखते हैं, तो यह मत उसके प्रति ध्वन्यात्मक मेल नहीं खाता है। ये किसका उदाहरण है ये बात? क्योंकि जिसने बच्चे से कुछ शब्द सुने जो उसने उसके घर में भी नहीं बोले जाते हैं।
तो ये देखिए आपका ऑप्शन आपका चार नंबर सही हो जाएगा। व्यवहारवाद का उदाहरण है ये। किसका उदाहरण है? व्यवहारवाद का। ठीक है। कौशलों के उस समूह को क्या कहेंगे जो बच्चे औपचारिक पठन निर्देश शुरू करने से पहले विकसित कर लेते हैं और जो बाद में अकादमिक कौशलों के लिए बुनियाद प्रदान करता है? तो क्या बोलेंगे उसको? उद्गामी साक्षरता बोलेंगे, नंबर दो ऑप्शन। एक दादी नानी अपने घर में छोटे बच्चों को पुस्तकों में कहानियाँ पढ़कर सुनाना पसंद करती है। इस तरह से वह पुस्तकों में नए विचारों से परिचित करवाती है और बच्चे भी इस प्रक्रिया के सक्रिय रूप से संलग्न रहते हैं। तो इसको क्या बोलेंगे? इस प्रक्रिया को क्या बोलेंगे? इसको कहेंगे एक नंबर ऑप्शन, संभाषिक पठन। संभाषिक पठन बोलेंगे। नेक्स्ट, पठन पाठन का वह उपागम जिसमें मूल तत्वों जैसे वर्णों और स्वर से शुरू किया जाता है, जिसमें बच्चों को यह सिखाया जाता है कि समग्र रूप में पठन सीखने में पहले स्वनित के शब्दों से मिला जाता है। तो इस उपागम को क्या कहते हैं? संरचनात्मक उपागम कहते हैं। दो नंबर ऑप्शन, संरचनात्मक उपागम।